Hello friends, आपका मेरे चैनल SILAI BUNAI TUTORIAL में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके पास बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से सुंदर दिखने वाली लटकन लेकर आई हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया हुआ रिबन का यूज़ किया हुआ इसमें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं फ्रेंड्स तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि कोई भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुँच सके। देखिए, यहाँ मैंने एक लटकन बना के रखा हुआ है टसल, इस टाइप में ही हमने बनाना है। तो कैसे बनाना है देखिए, यहाँ पर दो तो ऐसे रेडी की हुई है, दो और हमने बनाने हैं इस पर। तो ये मैं आपको बताऊंगी। इसके पहले मैं बताऊंगी मैंने कितने इंच का लिया, कैसे कटिंग किया इसका, वो मैं आपको बता दे रही हूँ। देखिए, ये हमारे पास कपड़ा है तो मैं इस कपड़े पे आपको बता दे रही हूँ। तो यहाँ पर अगर मैंने 3 इंच इधर से लिया इसकी चौड़ाई, और इसकी जो ब्रेथ है वो भी 3 इंच हमने ले लिया। इस तरह से 3 इंच लेकर यहाँ से इसको कट कर दे रहे हैं और इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे, तिकोना शेप में लेंगे। तिकोना शेप में लेने के बाद देखिए, यहाँ से हमारे मिड में जो है मिड पॉइंट, जो हमारे यहाँ से जो मिड पॉइंट जा रहा है वो 3 इंच रहना चाहिए। और जो साइड से है, ये देखिए साइड का कोना है, तो ये हमने ½ इंच कम कर देना है, तो कितना, 2.5 इंच। और इसको इस तरह से राउंड शेप देना है, मतलब यहाँ से ऐसे राउंड में लेके जाना है इसको। तो राउंड में लेके इसको कटिंग करेंगे यहाँ से ऐसे, तो ये इस तरह से हमारा बन जाएगा। आप इसमें, मैंने इसमें 3 इंच लिया है, आपको 4 इंच लेना है, 5 इंच, जितनी बड़ी रहना चाहते हैं आप रख सकते हैं। तो अब देखिए, मैंने इसकी कटिंग बता दिया है। अब मैं आपको कैसे स्टिच करना बताती हूँ। इसके पहले मैं ये डोरी बनाऊंगी। डोरी में देखिए फ्रेंड्स, जिसमें भी मैंने जो भी वीडियो बनाया है, जो भी आपकी ब्लाउज में लटकन लगाया है या फिर मैंने ऐसे सिंपल लटकन आपको सिखाया है, तो उसके लिए मैंने डोरी हर वीडियो में पलटना सिखाया है। तो इस वीडियो में भी मैं आपको पलटना सिखाऊंगी। कई बार ऐसा होता है कि कोई फ्रेंड्स दूसरे वीडियो नहीं देख पाते हैं, इसलिए मैं हर वीडियो में ये डोरी कैसे पलटना है, कैसे बनाना है, वो सब सिखाती हूँ। तो इसको पहले मैं आपको डोरी बनाना सिखाऊंगी। यहाँ पर डोरी बनाने के लिए पहले हम इसको सिलाई करेंगे, यहाँ से स्टिच करेंगे इसको।
तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी डोरी पलटने के लिए हम इस पिन का यूज़ करते हैं। हेयर पिन है हमारे पास। मैंने हर वीडियो में आपको इसी पिन से वीडियो जो हमने बनाया, जितनी भी वीडियो बनाई इसमें आपको इस पिन से मैंने डोरी पलटना सिखाया है। तो इस पिन से मैं इसलिए निकालती हूँ ताकि बहुत ही जल्दी और आसान तरीके से पतली सी निकलती है, इसलिए इस पिन का यूज करती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने यहाँ पर सिलाई किया हुआ, सिलाई के साइड से भी हम इसको पलट सकते हैं। इस पर मैं आपको इधर से पलटना से बता रही हूँ कैसे पलटना है। यहाँ देखिए पलटा हुआ नहीं था साइड से, तो इसकी साइड से हमने कैसे पलटना है वो देखिए। ये देखिए कपड़ा है, इसको इस तरह से किया, अंदर की तरफ फोल्ड करके, और ऐसे फोल्ड करके हमने इसको इस तरह से पलटते जाएंगे। देखिए इस तरह से इसके अंदर कपड़ा फंसा लिया हमने, यहाँ पे कपड़ा फंसाया हुआ है, इस तरह से फंसाया ना कपड़ा, और इसको इस तरह से बाहर की तरफ लेते आएंगे, पूरा ऐसे आता जाएगा, ऐसे आता गया इस तरह से। ये पीछे की तरफ करते जाएंगे, फिर इसको ये अपने पीछे की तरफ होता जाएगा इस तरह से। चाहे तो आप यहाँ पे दोनों साइड सिलाई मत लगाइए, तभी भी हो जाएगा यहाँ, क्योंकि हमें यहाँ पर कटिंग करना पड़ेगा इसको बाहर निकालने के लिए। तो यहाँ पर मैंने आपको जस्ट दिखाया था, दोनों साइड सिलाई नहीं करके भी आप इसको पलट सकते हैं। और इस तरह से इसको ये वाला जो हमारा मेन पॉइंट है उसे हमने पकड़ लेना है, और यहाँ से इसको बाहर की तरफ ये सब इस तरह से इसको करते जाएंगे, और ये वाला जो है और इस तरह से इसको बाहर की तरफ खींचते जाएंगे। यहाँ पे जो फंस जा रहा है तो उसे हम ऐसे आगे की तरफ करके फिर यहाँ से इसको यहाँ से फिर फंस गया, तो वो हल्का फुल्का हमारा जो होता है फंस जाता है, तो उसे हम अच्छे से इसको आगे की तरफ कर देंगे इस तरह से आगे करके, फिर इसको पीछे की तरफ ले आएंगे। इसी तरह से पूरा हम इसको बाहर निकाल। देखिए अब यहाँ भी हल्का फंस गया, तो हमने इसको ऐसे करना है, आगे की तरफ किया, उसके बाद इसको यहाँ से खींच के बाहर निकाल। तो ये हमारी डोरी बनी।
अब हमने बनाने हैं इसके ये जो टसल्स हैं उसे किस तरह से हम डिजाइन कर रहे हैं रिबन से, वो देखिए। फर्स्ट हम ये वाला कलर ले रहे हैं और ये रिबन को इस तरह किया, फोल्ड किया रिबन को। फोल्ड करने के बाद हमने इसके किनारे पर रखना है इस तरह से, ऐसे राउंड की तरफ सिलाई करते जाना है। इस तरह से राउंड में सिलाई होगा। देखिए हमने रिबन कट नहीं किया, जितनी हमें जरूरत होगी उतनी लेंगे, बाद में कट कर देंगे इसको यहाँ से। अब जितनी हमें जरूरत थी उतनी ले लिया हमने। अब यहाँ से हम इसको देखिए, यहाँ से जो एक्स्ट्रा आ रहा है वो कट कर दिया और यहाँ जो एक्स्ट्रा है वो कट कर दिया। अब ये इससे हमने हल्का सा दूरी रख के, हल्की सी दूरी रख के हमने इसको बनाना है। फिर से वैसे ही जैसे ये बनाया है वैसे यहाँ रखे और इसे भी राउंड में घुमाना है। बहुत ही सिंपल है और देखने में भी सुंदर लगती है। एक्स्ट्रा पार्ट कट कर देंगे। जैसे ये हमने बनाया वैसे ही बनाना है। तो देखिए इस तरह से हमने ये बना लिए हैं। दो पहले से बना के रखा हुआ था, चार टसल्स हमने तैयार किए हुए हैं।
अब इसे हमने कैसे ऐड करना है वो देखिए। यहाँ से फर्स्ट नीचे वाले पार्ट में जैसे हमने डोरी ये बना रखी है, तो फर्स्ट इसमें हमने पहले ये जो है गोल्डन कलर लगाया हुआ है, तो पहले हम ये लगाएंगे। यहाँ पर ऐसे रखा और इसे यहाँ रख के आप अभी स्टार्टिंग में से मेजर कर सकते हैं या फिर इसे बनाने के बाद। तो इस तरह से इसको रखा और यहाँ से इसकी सिलाई की। सिंपल हम बना रहे हैं। और यहाँ से जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा हमारा कट कर देंगे और इसे पलटेंगे। इस तरह से आया ये पलटने पर। अब सेकंड हमने ये वाला पार्ट लगाना है। तो यहाँ हमने इसको स्टिच किया है। अब ये वाला कलर हम जब लगाएंगे तो इस तरह से देखिए, ये 3 फिंगर की दूरी पर हम इसको लगाएंगे। यहाँ से इसको ऐसे पलटे और सेम ऐसे जैसे इसमें सिलाई किए थे वैसे ही। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी ये लटकन जो टसल्स है रेडी है। ये देखिए, जितनी देखने में सुंदर लगती है उतनी ही बनाने में बहुत ही आसान है। सिंपल तरीके से हमने बनाया है इसे। सो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करिएगा। Thanks friends.